हेलो गाई साथ मेरी ममा के बहुत तबेद खराव ममा के गुलू स्कोस्ट चल रहा है मैं आप मुलू को दिखाओं दिखाती हूँ ममा के पेड़ में दर्द भी होती है परसाने बहुत ज्यादा मेरी ममा जब से पापा गया तब से मेरे बुमा बहुत पर्चान मामा की तबेद खराब हो गई है तो मुझे यहां पर गलुकोष चड़ रहा है निका मेरे पास में बैठी हुई है तब यह ठीक नहीं है मुझे बहुत दर्द हो रहा है तो फ्ल वाच कर लीजेगा और मुझे सपोर्ट कीजे और यही है बच चल रहा है तब यह ठीक नहीं है प्रेश जरूर करिए कि मैं जल्दी ठीक हो जाओं और घरी पे मैंने लगवाई है बोतल मैं हस्पिटल मतलब हस्पिटल नहीं गई हूं और यहां पर निका तब ही तक बैठी रहती है जब तक मेरा गुलू को चड़नी जा तो चलिए देखे आगे वीडियो प्लीज फूल वाच कर लीजेगा वीडियो को वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल पे कैसे आप सभी लोग आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं बिलकुल भी ठीक नहीं हूं मेरी तब्यत दिन पे दिन मुझे बिलकुल भी ठी नहीं लग रही है ठीक क्या मैं कल पूरी रात सोई नहीं हूं पूरी रात क्यों नहीं सोई हूं पूरी रात में दर्द में रही हूं मुझे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था पेट में और मेरे पैरों में बहुत ही ज़्यादा दर्द रहता है बहुत ही ज़्यादा व दो दिन पहले भी मुझे ग्लुकोर्ष चड़ा था क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा कमजोरी लग रही है और आज भी चड़ा है मैं ठीक बिल्कुल भी नहीं हूँ इसलिए कल ब्लॉक नहीं आया था मेरा और ब्लॉक मैंने ये इसलिए थोड़ा सा सूट किया है ताकि चला जाए क्योंकि मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा है इसलिए मैंने ये सूट किया है बाकी और ये मत समझेगा कि तो बैठती हूँ थोड़ा सा विर्बात करती हूँ तो हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है अनिका मेरे पास में ही बैठी है मैं कल आई भी नहीं थी यहाँ पे और आज आई हूँ क्योंकि मेरी तबेद सही नहीं इसलिए और पिरना काम काम ख़र के चली जोंगे मिना नहीं गेगाश तो वही है तो आज बाबू होते ना कल तो साइद में इतना नहीं दड़कती बहुत ज़्यादा मतलब दर्द में थी और बाबू होते तो जल्दी जल्दी से सब ठीक कर देते मेरा इतना ध्यान रखते और क्यार करते बहुत मिश कर रही हूँ बाबू को बहुत ज़्यादा परिशान भी हूँ क्योंकि मुझे ठीक होना है बिटु के लिए क्योंकि बिटु का ध्यान नहीं दे पा रही हूँ मन ही नहीं करता है जब खुछ से ही परिशान हो तो कुछ करने का मन भी नहीं करता है फिर भी करती हूँ बैठी नहीं रहती हूँ मैं सब कुछ करती हूँ तो अभी अब मेरा खुलू कुछ निकल गया है और घर को क्लीन करना है बहुत गंदा हो गया है पोच्छा लगाने का बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है तो मैं बाइपर ही करूँगी धुलाई कर दूँगी और सोग जाएगा एक बज़ गया है तो इसलिए मैंने सूट कर लिया है तो अभी आएगा ये वीडियो तो प्लीज देख लेना बिल्कुल मतलब पैर हातों में इतनी सी दर्द होती है कि बिल्कुल भी चलने का मनी नहीं कर रहा है ये दिखिए निकल गई है अभी अभी चोटा सा ही वीडियो आएगा आज जितना भी है क्योंकि अब जा रही हूं मैं थोड़ा सा काम करूंगी और आज मंडे था मुझे निकलना भी है बारिस का मौसम है जाना है फिर मैं आओंगी भी चार पांस दिनों बाद मुझे फिर आना है थोड़ा काम है इसलिए फिर जा रही हूं तो फिर आओंगी मन तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा है इस घर को छोड़ने का दिल से बता रही हूं मेरा इस ये घर छोड़ने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है पर जाना है मैं दो-तिन दिन बाद फिर आने वाली हूं आ जाओंगी बाकी सब लोग हैं यहां पे रहेंग तो यही है बग तक काम कर लेती हूँ गंदा छोड़के नहीं जाओंगी क्योंकि आना है तो फिर गंदा मिलता है तो अच्छा नहीं लगता है इसलिए तो सारी काम कर लो फिर मुझे निकलना भी है तो आनिका का फेस देख सकते हूँ कितनी खुस है वो जाने के लिए बहुत ही ज़्यादा खुस है वो नानी के घर जाना चाहती है कहा जा रहे हो आप क्यों क्यों पापा है क्यों नहीं दिखाई नहीं देते हैं दिखाई नहीं देते तो क्या हुआ है तो मेरे पास ही ये देखो तो अभी पैकिंग भी करनी है मुझे सब यही सब रखना है जो कप्रे लेके आया थे ज़्यादा कुछ नहीं लाया थे दो जोड़ी मैं सूट ही लेके आया थी पर सूट मैं पहन भी नहीं पाई हूँ वहाँ सारी पहन दी थी इस वज़े से तो सूट ऐसे कैसे रखा है तो अभी पहन की जाना है तो फिर मिलूँगी आपसे कल और प्लीज वीडियो को फुल देख लेना ओकी बाई टेक केर और प्लीज प्रे कर देना मैं जल्दी से ठीक हो जाओ कि बिल्कुल भी मेरे अंदर से ताकत नहीं है कुछ भी करने की तो ओकी बाई के बाई भी में जाओ कि बाई भी में का लगता है